कहने को तो नगर निगम ग्रेटर ने शहर के मालवीय नगर और मुरलीपुरा जोन में डोर टू डोर कचरा संग्रहण का काम एक फर्म को सौंप दिया है, लेकिन फर्म के काम की धीमी रफ्तार काम में खलल डाल सकती है। दरअसल फर्म को दोनों जोन का सर्वे करने के साथ 90 दिन में घरों के बाहर आरएफआईडी कार्ड लगाने का काम शुरू करना है, लेकिन तीन हफ्ते बीतने के बाद भी फर्म अभी तक दोनों जोन में सर्वे का काम भी पूरा नहीं कर पाई है। निगम के साथ हुए समझौते के अनुसार फर्म को दोनों जोन में हर घर का सर्वे करना है। इस सर्वे के आधार पर ही कंपनी हर घर के बाहर आरएफआईडी कार्ड लगाएगी। इस कार्ड पर पंच के आधार पर ही फर्म को पैसे का भुगतान किया जाएगा। फर्म को एक सौ ग्यारह रुपये प्रति भवन के हिसाब से पैसा दिया जाएगा। उधर सरकार भी इस पंचिंग के आधार पर जनता से पैसा वसूलेगी, मगर अभी तक आरएफआईडी कार्ड लगाने की दिशा में कोई काम शुरू नहीं हो पाया है। हालांकि निगम प्रशासन दावा कर रहा है कि अभी दो महीने से ज्यादा का वक्त है और कंपनी इस समयावधि में आरएफआईडी कार्ड लगाने का काम शुरू कर देगी। गौरतलब है कि मुरलीपुरा और मालवीय नगर जोन में डोर टू डोर कचरा संग्रहण के टेंडर होने के बाद 117 हूपर से घर घर से कचरा संग्रहण का काम शुरू हो गया है। सरकार की ओर से तय दरों के अनुसार नगर निगम यूजर चार्ज की वसूली करेगा। आवासीय भवनों का चार्ज 20 से लेकर 150 रुपए तक वसूला जाएगा, जबकि होटल, रेस्टोरेंट और अन्य व्यावसायिक गतिविधियों से 250 से 5000 तक यूजर चार्ज वसूल जा, वसूला जाएगा। वसूली संबंधित फर्म की ओर से की जाएगी। इसके लिए एक निजी बैंक की ओर से मशीनें उपलब्ध कराई जाएगी। हर घर से कार्ड स्वाइप करवाकर पैसा वसूल किया जाएगा। ये पैसा नगर निगम के एस्क्रो अकाउंट में आएगा। ग्रेटर नगर निगम के एक्सईएन प्रोजेक्ट मनोज शर्मा का कहना है कि कंपनी को तीन महीने में आरएफआईडी कार्ड लगाने का काम शुरू करना है। सभी दोनों जोन में मकानों का सर्वे किया जा रहा है। दो महीने का वक्त बाकी है, इसलिए उम्मीद है कि फर्म इस समय अवधि में काम पूरा करेगा।